सो Hello Guys, मेरा नाम है Sajid Saifie and you are watching Technical Saifie. And guys, आज के इस video में मैं आपको Flipkart के अंदर एक ऐसी कमाल की सेटिंग्स बताने वाला हूं जिसे अप्लाई करने के बाद आप अपनी बहुत बड़ी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। अक्सर आप Flipkart के ऊपर जब भी किसी नए फ़ोन को बाई करते हैं तो आपने देखा होगा कि Flipkart के अंदर आपको एक नया ऑप्शन देखने को मिला है जिसके अंदर मोबाइल की जो मिनिमम प्राइस होती है वो ग्रीन कलर के अंदर शो होती है। लेकिन यहाँ प्रॉब्लम एक ये है कि अगर आपने गलती से कभी अपने फ़ोन को एक्सचेंज में चेक करके देखा है, यानी कि एक्सचेंज में डाल के देखा है, तो वो आपका जो एक्सचेंज वाला मोबाइल है वो, वो उस ऑफर के दौरान आपको शो करता है और इससे जो एक्चुअल प्राइस है प्रोडक्ट की यानी कि मोबाइल की वो आपको शो नहीं होती है। अब प्रॉब्लम ये है कि काफ़ी सारे यूजर्स को ये नहीं पता कि जो एक्सचेंज मोबाइल उन्होंने ऐड किया है Flipkart के अंदर उसको किस तरह से रिमूव किया जाए। वेल, आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपने Flipkart के अंदर अपने मोबाइल को एक्सचेंज मोड में डाला हुआ है यानी कि एक्सचेंज करके कभी देखा है और अगर आप उसको रिमूव करना चाहते हैं एक्सचेंज की लिस्ट से, तो आपको इसके लिए किस तरह की सेटिंग्स को अप्लाई करना होगा। तो चलिए अब हम फाइनली वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस सिंपली इसके लिए आपको Flipkart की application के अंदर आना है और Flipkart की application के अंदर आने के बाद यहाँ आपको किसी भी एक मोबाइल को सेलेक्ट कर लेना है। फिलहाल मैं यहाँ Realme 10 Pro select कर लेता हूँ और जैसे ही मैं यहाँ Realme 10 Pro select करता हूँ, जैसा कि अभी आप देख रहे हैं, जब मैं यहाँ इसे नीचे की तरफ स्क्रॉल करता हूँ तो जो इसका एक्चुअल प्राइस है वो चौबीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है। लेकिन जो Flipkart की application होती है वो ग्रीन कलर के अंदर जो मिनिमम प्राइस हमें पड़ने वाला होता है ऑफर को काटने के दौरान, यानी कि सारे ऑफर सेलेक्ट करने के बाद, वो ग्रीन कलर के अंदर हमें शो होता है कि फिलहाल मेरे Flipkart के अंदर ये अठारह हज़ार छियानवे रुपये मुझे शो हो रहा है, जबकि इतने रुपये का ये मुझे बिल्कुल भी नहीं पड़ने वाला है। यहाँ जो एक्चुअल प्राइस होती है, जो कार्ड वगैरह के ऑफर वगैरह होते हैं उनको सेलेक्ट करने के बाद जो प्राइस होता है वो बिल्कुल सही होता है। लेकिन अब प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पर जो मेरा एक्सचेंज ऑफर है यानी कि मेरा जो मोबाइल है Realme X50 Pro वो भी यहाँ पर सेलेक्ट हुआ है, तो इसी वजह से जो एक्चुअल प्राइस है वो मुझे अब शो नहीं हो रहा है। अब मैं यहाँ अगर एक्सचेंज ऑफर वाले प्राइस को अगर यहाँ से हटाना चाहूँ तो यहाँ मुझे किसी तरह का कोई भी ऑप्शन शो नहीं हो रहा है और मेरी ये समझ में नहीं आ रहा कि मैं किस तरह से इसको हटाऊँ, और यही प्रॉब्लम काफ़ी लोगों की भी है। एंड दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि ये प्रॉब्लम किस तरह से सॉल्व होनी है और उसके बाद मैं आपको वीडियो में ये भी बताऊंगा कि ये प्रॉब्लम क्यों आती है और ताकि आगे से आपको इस तरह की प्रॉब्लम को फेस करना ना पड़े। तो एंड गाइज इसको हटाने के लिए सिंपली एक्सचेंज वैल्यू के अंदर जो दो ऑप्शन आपको देखने को मिल रहे हैं, एक चेंज का और एक कंटिन्यू का, आपको किसी एक पर क्लिक करना है। चलिए फिलहाल मैं यहाँ चेंज वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। एंड जैसे ही आप चेंज वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ आपको अपने उस फोन को सेलेक्ट करना है, यानी कि उस ब्रांड को सेलेक्ट करना है जिसका आपके पास फोन है। फॉर एग्जाम्पल के लिए यहाँ फिलहाल मेरे पास रियलमी कंपनी का फ़ोन है और रियलमी कंपनी को मैंने सेलेक्ट कर लिया और उसके बाद यहाँ आपको सेलेक्ट करना है अपने फ़ोन का मॉडल। फिलहाल मैं यहाँ Realme X50 Pro को सेलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद मैं नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ। एंड जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं तो नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद होता ये है कि अक्सर जब भी आप इस तरह से एक्सचेंज ऑफर करके देखते हैं किसी भी दूसरे ब्रांड के फ़ोन को जो कि आपके पास नहीं है या फिर आपके पास इवन है भी, और अगर आप यहाँ पर IMEI number नहीं डालते हैं और आप बैक ले लेते हैं तो ये जो प्रॉब्लम है आपको फेस करनी होगी हर बार। ये जो प्रॉब्लम आती है वो इसी वजह से आती है कि आप यहाँ पर जो एक्सचेंज वैल्यू है यानी कि जो एक्सचेंज का टास्क है आप उसको फुली कंप्लीट नहीं करते हैं IMEI number डालकर, और इसी वजह से जो एक्सचेंज वैल्यू है वो आपके ऑफर वाले सेक्शन में ऐड हो जाती है और वो फिर रिमूव नहीं होती। आपको सिंपली करना क्या है, जो I M E I number है अपने फ़ोन का उसको यहाँ पर एंटर करना है। तो गाइज यहाँ मैंने I M E I number डाल दिया है और उसके बाद आपको वेरीफाई पे क्लिक कर देना है। एंड जैसे ही आप वेरीफाई पे क्लिक करते हैं तो उसके बाद यहाँ आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। एंड जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं तो यहाँ आपको कंफर्म एक्सचेंज का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। एंड जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो इस पर क्लिक करने के बाद अब आपके सामने जो चेंज का ऑप्शन आ रहा था वो चेंज का ऑप्शन अब डीसेलेक्ट में कन्वर्ट हो चुका है। एंड जैसे ही आप यहाँ डीसेलेक्ट करते हैं तो डीसेलेक्ट करने के बाद यहाँ आपको येस पे क्लिक करना है। तो गाइस जैसे ही आप डीसेलेक्ट पर क्लिक करते हैं तो डीसेलेक्ट पर क्लिक करने के बाद जैसे ही आपकी जो एक्सचेंज वैल्यू आपके ऑफर वाले सेक्शन में ऐड हुई थी जिसकी वजह से आप परेशान थे, वहां से वो रिमूव हो चुकी है। और अभी जो बैंक ऑफर वगैरह हैं, जो कार्ड के ऑफर वगैरह हैं, केवल वही मुझे शो हो रहे हैं। इसका मतलब ये है कि जो मेरा चौबीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का मोबाइल है वो मुझे एक्चुअल में तेईस हज़ार सात सौ उनचास रुपये का पड़ने वाला है जब भी मैं इसको बाई करूंगा। तो खैर दोस्तों, इस तरह से आप एक छोटे से स्टेप को फॉलो करके काफ़ी इजीली अपनी इस प्रॉब्लम को, यानी कि Flipkart के अंदर जो एक्सचेंज वैल्यू वाली जो प्रॉब्लम है, आप इसको सॉल्व कर सकते हैं बहुत ही आसानी के साथ। और मैंने आपको इस वीडियो के अंदर ये भी बता दिया कि ये प्रॉब्लम क्यों आती है। जब आप टास्क यानी कि I am I number पूरा कंप्लीट करके टास्क को पूरा नहीं करते हैं तब ये प्रॉब्लम आती है, ये मैंने आपको बता चुका हूँ। तो खैर दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो के अंदर सिर्फ इतना ही था और मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो को फिनिश करते हैं और मिलते हैं ठीक इसी तरह की एक और New Video के साथ।